बिस्मिल्लाय रह्माल रहीम आज के चप्टर के अंदर हम डालैसिज जैनि सेक्टिर के चप्टर नूबर वन होमेस्टेसिस के अंदर हमने डालैसिज और रिनल ट्रांस्प्लांट के बारे में बात करना है है टिल्संट और रेनल ट्रांस्प्लांट वह विससे पहले हमने किड्नी के डिसॉवडर गणे जो पुड़िसी चीजिज इसमें किड्नी स्तों था राइक अभी तो एक संस्टों क्डिनिसटों जरिन स्टों वि कहा जाता है से कीड़नी स्टों था इसके लावा हम और कि पर पासए महने रीनल फैलियर सो ये किड़नी डिजीजिज इसंगी किडिनी डिस आर्डर हैं के जो करना sigh सो बाजगत क्या होता है कि यह इसारडर इतना स्वेर में की सिफ किसम काुजाताा रिघ्राइफ के legal गोरी किसे कर ठाते हैं कृश्त है गरता था किछ पर चुके इन के यह विए फिल्ट्रेशन टीकिव फिल्ट्रेशन ऑंड बलड तो अब उसके बाद जब और फिल्ट्रेशन नहीं होगी एपने कंटूप माल was thats के बाद मंत्वापश दो आपश्टे हैं से किडाखने का दो hybrid al ने तरह यह किलिए कंट कराऊंगे किने को किड्निक डाइसप्रांट करेंगे के हैं सब्सक्राइबूं। तो आज नों के बारे में पढ़ेंगे के लिए वाट ही सिंपल नायम कह सकते हैं कि डालाइजर जो है ना एक इंस्ट्रुमेंट का नाम है डालाइजर ठीक है यह क्या है एक और रटिफिशल किड्नी अब आप सोच रहेंगे अर्टिफिशल किड्नी किसके को सकता है पर लेकिन जोसके प्रोस्स करेंगे यांने जो टेक्नीक है ठीक है टेकनिक जिसके जरी ढलाइजर को यूज कर Bread करेंगे के Member अक्षम गयातए का करेंगे यह सपानी काम आर्ट्री करेंगे लिए उसके आर्म्स के अंदर आर्ट्री होती है ठीक है उसमें से हम ब्लाड फिड्रा करवाएंगे और उसे एक मशीन के अंदर से घुजा रहेंगे पाइप लाइन आप नदर आ रहोगा से यह नहीं आर्ट्री में से ब्लाड निकालेंगे और इस पॉंपड इंटू डेयलाइजिंगिण फ्ल्यूड होता है जिसके नंदर से ब्लॉड ने पासर करेंगे और फ्र ब्लॉड जब उसमें से पासर करेंगा तो फेलडे में से ब्लॉड के नदर जाएक और शेरिव लाइस पासर करेंगा यहेवाल है एक तरफ डालाइजिंगई फ्लूड है ईप fundamental ब्लड में जो वेस्ट होता है वह ज्यादा होता है और डालेजिंग फ्लूड के इंदे वेस्ट कम होगा सिंपल कुई हम जो डालेजिंग फ्लूड यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे इसमें फ्री ओफेस्ट ओगा वेस्ट आवश्ट वेस्ट कम है सिंपल बलड में से जो वेस्ट मैठीरल है वो डिफ्यूज आउट होगा इंटू डालेजिंग फ्लूड ठीक है यह Бल्लड में से जो हैं हम बढ़ चुके हैं मसंड वेस्ट मिठ्रियल के अंदर हमाना पस ऑका सकता है तो है यूरिया है जेने जूरिया एंश्ट्र वह रावा स्यूरिया है моя एसका एंगा ओरनेते है है फिर अधर नकरवथ को ब सबक्राइद को अधर केुश्ट टी रहे हो सबस्त抚 यह टाट इस में प Guillermo को कि आ इसके लिए यह बीच में आमीया रृहां है न ही वह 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 होंगे ब्लड में से डालाजिंग फ्यूट के अंदाँ होंगा है सधिसके लावा यह जो बीच में boundary होते नहीं यह बड़ी special boundary होते है यह एक कहले कि selectively permeable होती है selectively permeable होगी ठीक है क्या होगा कि यह allow नहीं करेगी it doesn't allow to pass ठीक है यह allow नहीं करेगी to pass good material कि blood में से good material जोन से है वो dialyzing fluid के नदर जाए so यहां पर ban हो जाएगा तो यह सारा process क्या कहलेगा dialyzing ठीक है यह नहीं dialyzing अब यह जो सा बीच में अप्रेटर्स fitted है इसे हम artificial kidney कहेंगे या dialyzer कहेंगे ठीक है यह dialysis machine है यह फिर दूसरा नाम से कहेंगे artificial kidney अच्छा एक चीज़ जह में रखनी है कि यह सारा process हो रहा है in vitro in vitro in vitro किसे कहते हैं बहुत साइड आउट साइड ऑफ बाड़ी के आउट साइड यह सारा काम और अगर ब्लड को बाड़ी से आउट साइड लाया जाता है फिर पास कर आजएगा तोबारा फिर इस किसी वेन के जरीए इंटर करवा देजाएगा तोब्लड को बाड़ी से बाहर निकाला जाता है और इसको इस process को हम कहते हैं हीमोडायसिस अब हम देखते हैं इस हीमोडायसिस की रियल application किसे नगरा आती है अब ही आपको महन नदर आ रहा है तो पहले से क्या नाम दिया हमने हीमोडायसिस सब्सक्राइड मिस्टेक हो रही है तो यह इस तरहों क्या आपको आपको सामने बंदा भी नदर आ रहा है से यह अब आर्टिफिशल किड्नी साथ डालाइजिंग मशीन पड़ी है अब इसके अंदर एक जोन साथ वो डालाइजिंग फ्लूड और यह डालाइजिंग फ्लूड और दूस तरफ उसका वेस्ट कठा होता जाएगा से और यह सारी मशीन इसके रेट आफ इंजेक्शन और सारा कु सारा के बालाईजिंग करना तो सारा क debb कस्रिट्नी मों का पूंस भीचल सबस्बाड़े नहीं करता है उसका अब सबस्ब्र से ब्लूड को पर एक सम其 üzere यह पन के पर to यहां पर आपको नदर आ रहा है इस टाइम जो डालेजिंग फ्यूड है ना वह एक कहलें कि उसमें भरा जाता है कि उसकी वाइल होती है ठीक है जिस तरह ग्लुकोज वाइल आपने देखियो बाद को पेशन को लगी होती है नार्मल स्लाइन लगा रहता है तो एक वाइल के यह लिटार और देलायाजिंग फ्यूड होता है जिसको डारेक्ट प्रिटनल कविटी ने इन्जक्ट कर दिया जाता है कि करेंगे पैरिटनल निल कविटी यज। ऑने है यह इन्जेक्टेड किया जाएगा इंटू परिटोनेल कैविटी जो एब्डॉमिन के होती है ना परिटोनियल से यह जो आपकी सारी इंटेस्टाइन मुझूद होती है अब जो इंटेस्टाइन होती है और मसल那么 it contains intestines, intestines के ऊपर जोसे smal capillaries होती है, small capillaries की network होता है, ठीक, यह small capillaries है, 이게 site of transportation, यह site of filtration कर लिए है, ठीक है कि उन small capillaries के मदद से ये dializing fluid उसमें से waste material को remove करता है अब उस small capillaries की जो वाल होगी small capillaries की जो वाल होगी वो selectively permeable behavior शोग करेंगे ठीक है जिससे हमने पीछे dializing fluid की membrane की जो यहां पे small capillaries होगी जो किसका हिस्सा है इंटेस्टाइन का हिस्सा है ठीक है तो वहां पे filtration होगी और वो selectively permeable की बतोर act करेंगे यह जो useful material उसको नहीं allow करेंगे कि वह pass करेंगे जबकि जो wasteful material उसको simply diffuse out करेंगे ठीक है और उसके बाद यहां पर थोड़ा complete procedure नहीं है कि जिस तरह यह कहले कि connection है जाने कि इस तरह एक को connection होसा है वह बाहर निकाला जाता है यह ताकि वह जो flood अंदर गठा हो रहा है वह वापिस नीचे कोई bag बगारा होता है जिसके अंदर इसको भर दे जाता है अब जो flood होगा waste material वह इसमें जमाओ देगा ठीक है यह दो बैग होता है इसके भी और यह डालेसिंग flood है तो नीचे यह के मिलेगा हमें waste फुल फ्लूड ठीक है यह नहीं होगा यह भी डालेसिंग फ्लूड लेकिन अब इसके अंदर waste शामिल हो चुका होगा ठीक है अब वेस्ट आपको फिर अंदाद होना चाहिए waste से क्या मरात है ammonia, urea, uric acid जो most important waste है इसके लावा accessory कहलें के like और क्या हो सकते है वेस्ट में extra water हो सकता है या फिर extra salt तो गहरा ठीक है इस तरह जैन्थीन, hypo-zenthine इस तरह के waste material अब यह example है इसकी जिए आपको एक पेशेंट नदर आ रही है इसका kidney काम नहीं करता सही तो उपर यह dialyzing fluid है dialyzing fluid जो कि इसकी बाड़ी में inject किया जाता है peritonial cavity के अदर और फिर यही जो सब वेस्ट में wasteful हो जाता है ठीक है इसी के अंदर waste आ जाता है जिसको दूसरे बैक के अंदर जम्मा कर ले जाता है और इस दुरान आपको देखेंगे पेशेंट जोंस है वो वेट अराम से घर के अंदर होसता है यह process आपके किचन के क्रीब बैठ है किचन रेंज नेंदर सब्सक्राइब जाता है किसी किसम की कंटमिनेशन ना हो जाए इनके बहुत स्पेशल के की जाती है और होम इंवार्मेंट बहुत प्रोटेक्टिव बनाना पड़ता है मुई है तो हमने डालैसिज बड़ा इसमें दो किसमें पढ़दी है एक है दूसरे को किसे मरी था neste काम नाम मैं ने लिखा देज़ पैरी टोनियल डायसिस चीक है डायसिस और दोनों के हमने प्रिंस्पल बढ़ें किस्तर किस्तर हो रहें अब हम आगे चलते किद्नी ट्रांस्प्लांट के पर so kidney ट्रांस्प्लांट वरी सिंपल के कुछ कूछ पेशिंट ऐसे होता हैं जिनका KIDNi जब function नहीं करताbekनि अपर तक फिर वो अपने किद्वी ट्रांस I will करते हैं ठीक कई त्रांस really सबसे मेजर स्टइप होता है कि डॉनर अर्यक्वाइट होता है कि है डॉन आर्ब भी वह जो किस स testimony pay occupied किसे कह पूंप ल that सब्सक्राइब न दे ठीक है यह जो डिस्टर्ब न करें बाडी केमिस्ट्री को ठीक है यह जो डॉनर की किमिस्ट्री ओव वो दूसरे की बाडी से मैच करें चाहिक ए इकजैमपल का मसल्ण बलर्ड गृप का मैच करना जड़ूरी है ठीक है और कोशी हो नीशें कि वीदिन फैमली हो, ठीक है कि फैमली में से डोनर मिला जाए, llcSha मतावा sugar कोई एसा परसंट जो अपना ऐट करना चाहता हो ठीक है, अहलनके है बहुत कम ऐसे के है कि हमें डोनर मिलते हैं किड़नी फेलरी केसि के नदर जो किड़नी टूनेट करें और उनका किड़नी आके जाके सही फंक्शनली वर्क भी करें ठीक है तो डोनर कौन सा होता है जिसकी बाड़ी के में इसटी बिल्कुल मैश करती हो जो रिसेप्टर है उसके साथ ठीक हम करेंगहरई कर्फ रवाप इस हाट के जाते हैं सो इनके साथ एक क्या लें के किड़नी यहां पर फ्लेस किया गया है ठीक है ट्रांस्प्लांटेड कीडिनी अचिक सर्जिकल सारा है संस्थ प्रासिस तो इसलिए यह बहुत सेंस्टिव होता है तो है कि इन्फेक्शन के स्व हो सकते हैं और जो मसला नहीं भी इतना होता वो भी वढख सकता है सर्जेरिक नश्रसाव सब्सक्राइब जादा रिस्किया होते हैं ठीक है तो सर्जीकल निहींदी कर रिविदर जो डोनर से kidney receive करते हैं फिर उसको next step में transplant कर देते हैं ठीक है second step क्या हो जाएगा transplantation का के जो receptor है उसकी बाड़ी के अंदर transplant कर दिया जाता है यहनी यह कि operation के तरही होटा है transplant surgical operation होटे है तरही स्थे इस में must क्या चीज होती है कि जो donor की body chemistry इसके लावा और भी काफी matching properties होते हैं मसला उसकी जो ब्लड की chemistry है जिसमें के antibodies होती है निनी blood chemistry में भी इसका involvement हो जो आ किले कानफ वाल करें अगर यह स्टेप मुझेत आ श्मलाट एक रिगले वाधन वहार किया है हो शक्राइब कम प्रक्रांसे सब्सक्राइब ज्रिप्म कर्युत कोई सब्सक्राइब यह स्च्बार कुई ता एक enabled जुक्यु ज़को का उच चिंदelf हुआ है उसका blood group सही match नहीं करता तो antibodies बनेंगी antibodies जाके इसके cells को destroy करना शुकर देंगे निए kidney उसके वैसे इसे हम transplant reduction का case कहते हैं say कि जो body's immunity है ठीक है body की immunity वो destroy कर देती है ठीक है start destroying destroying the transplanted transplanted part of the body ठीक है transplanted organ के रहें जिसना kidney की example है so transplantation की बहुत सी types like liver transplant होता है heart transplant भी हो चुक है say और kidney transplant तो बहुत पहले से हो रहा है say so अगर body की जो immunity है वो destroy करना शुकर दे उस transplanted organs transplant rejection का case कहते हैं say so यह आज यहां तक हमने आज बढ़ना था इसके अंदर हमने का कवर किया dialysis dialysis के मतलब यह आर्टिफिशल किड्नी के तोर पर जो हमने machine इस्तमाल की फिर peritonal dialysis जिसको हम घर में बैठके भी कर सकते हैं say इसके बाद इसके बाद उसका वेस्ट रिमूव हो जाएगा say और यह भी इसमें इंट्रस्टान की स्माल कैप्लिश थी वह करेंगे जिसमें से material जोंसा हो एक्सपोर्ट आउट होगा यह वेस्ट मट्रियल जोंसा हो बाद निकलेगा और फिर डालाइजिंग इस चंबर में घठा होता जाएगा और यूसफुल मट्रियल जो ब्लड के रहेगा इसके लावाज जो डालाइजिंग फ्लूट है वो फ्रेश नीचे से डाला जा रहा है उपर से निकला जा रहा है तो इस तरह इस कहलें कि ब्लड की इस फिल्ट्रेशन होती है सो नेक्स्ट चेप्टर के अंदर हम अगले टापिस कवर करेंगे सो आज के लेक्चर में हमने डालाइसिस रोटीनल ट्रांस्प्डाटेशन के बारे में पड़ा है झाल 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